असाम अलेकुम गाइस आज मौसम बहुत जादा क्लावडी है बहुत जादा बादल है हबस असे जादा कहीं जादा है सब्सक्राइब कि हावा में जो है वह ऑक्सिजिएन नहीं है सास भी फूल रहा है लेकिन क्या करें वीडियो बनानी है आप लोगों के लिए पहले तो मैं आपको अस्मान का व्यू दिखाऊं बहुत जादा काले बादल चाहे हैं परिंदे भी आप देख रहा हूंगे अगर वीडियो में जा रहा हो काफी नीची परवास पर हैं यह रहा है और दूसरा यह मेरे च्छत का सैटप है इंशालला अगले साल का आपको मालूम है तयाब आटूस के नाम से तयाब कैटल फार्म के नाम से जो है वो कैटल है जमीन देख रहा है इंशालला गड़ा पर कहीं सौदा बनता है तो फिर इंशालले सब वहां जो है वो शिफ्ट होंगे यह एक दुंबा है यह बकरी है बरबरी कुछ मुर्गियां है यह और बकरी अबलग यह बकरा फैसलाबादी दूसरा यह मेरा केज का साइट अब है काफी सारे चूजे जो हैं वो निकल आया है काफी जो हैं वो माशल्ला से पड़े हो गए काफी चूजे और मुर्गी अंडों पर बठनी है यह एक छोटा साइट अब यह चट पर बनाए है कम्रेक में इस मुर्गी का मैं आपको यह है असीन से के नीचे डफ के बच्चे रखे दें अब यह काफी चोटा है कली निकलें बाकी यह पीजान कडर का मुर्गा मेरा काफी पुरान है समझें कि इसी यह नसले चलती जारी है एक मुर्गी और बठी है यह और है कि इस यह बाकी चुशे काफी जारा तादाद में इस वाड़े की दिखाने की हमें यह और है बैरी बठी है यह विजार से दो चार दिन में इसके बच्चे निकलाएंगे माचे कुछ बच्चे इसके जो हैं निकल शेके यह अ साज़ाने के बाद अब आप सेल विदा कहूंगा बुंदा बांदी शुरू हो गई है अच्छी खासी मोटी बुंदा बुंदे पड़ रही है बारिश की ना इंशालला अब आपसे मुलाकात होगी फिर किसी वीडियो में जब तक अपना ख्याल रखिएगा और आप सबसे अपील है मेरे चैनल क तो लाइक करें सब्सक्राइब करें शेयर करें वीडियो अच्छी लगी आपको देखें हम आपके लिए वीडियो बनाते हैं मेहनत करके ताके आप लोग आराम से घर बढ़ें आपको हमारा कॉंटेंट पसा रहा है आप देखें उसको और उन्जॉय करें अस आपने यह कर कियेगा अलाहाफीज